हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे। आइए आज आपका अगला पाठ द्विघात समीकरण शुरू करते हैं। इस पाठ में हम सीखेंगे द्विघात समीकरण किसे कहते हैं। हम ये भी सीखेंगे गुणनखंडों द्वारा द्विघात समीकरण का हल किस प्रकार करते हैं और द्विघात समीकरण का पूर्ण वर्ग बनाकर हल करना भी सीखेंगे और चर्चा करेंगे मूलों की प्रकृति पर। तो आइए देखते हैं द्विघात समीकरण किसे कहते हैं। चर x में एक द्विघात समीकरण ax की घात दो प्लस बी एक्स प्लस सी बराबर है शून्य के प्रकार की होती है, जहां a, b, c वास्तविक संख्याएं हैं तथा a शून्य के बराबर नहीं है। उदाहरण के लिए दो एक्स की घात दो प्लस एक्स माइनस पच्चीस बराबर शून्य एक द्विघात समीकरण है। वास्तव में कोई भी समीकरण px बराबर शून्य, जहां p of x घात दो का एक बहुपद है, एक द्विघात समीकरण कहलाती है। परंतु जब हम p of x के पद घातों के घटते क्रम में लिखते हैं तो हमें समीकरण का मानक रूप प्राप्त होता है, अर्थात ax की घात दो प्लस बी एक्स प्लस सी बराबर शून्य, जहां a शून्य के बराबर नहीं है, द्विघात समीकरण का मानक रूप कहलाता है। द्विघात समीकरण हमारे आसपास के परिवेश की अनेक स्थितियों एवं गणित के विभिन्न क्षेत्रों में प्रयुक्त होते हैं। आइए आपके NCERT पुस्तक की प्रश्नावली चार दशमलव एक का पहला प्रश्न देखते हैं। जांच कीजिए कि क्या निम्न द्विघात समीकरण है। X plus एक की घात दो बराबर है दो गुना x minus तीन। इसको देखने के लिए हम पहले इसको ब्रैकेट को खोल लेते हैं। X की घात दो प्लस एक प्लस दो गुना x बराबर होगा दो एक्स माइनस छः। देखिए दो एक्स यहाँ पर कैंसिल हो गया, हमें मिला x की घात दो प्लस एक प्लस छः बराबर शून्य, x की घात दो प्लस सात बराबर शून्य। तो हाँ, ये द्विघात समीकरण है। आगे देखते हैं, x की घात दो माइनस दो एक्स बराबर है माइनस दो गुना तीन माइनस एक्स। इसको भी पहले हम सरलीकरण कर लेते हैं, हमें मिलेगा माइनस छः प्लस दो एक्स।
दो एक्स की घात दो माइनस दो एक्स माइनस दो एक्स बराबर है माइनस छः। ये हो गया x की घात दो माइनस चार एक्स प्लस छः बराबर शून्य। जी हाँ, ये भी द्विघात समीकरण है। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं। X minus दो गुना x plus एक बराबर है x minus एक गुना x plus तीन। इसको हल करने के लिए हम x minus दो x plus एक बराबर है x minus एक गुना x plus तीन। पहले हम इसको सरल कर लेते हैं। X को x से गुना करेंगे, x की घात दो प्लस x माइनस दो एक्स और ये हो जाएगा माइनस दो बराबर है x को x से गुना किया, x की घात दो प्लस तीन x minus x minus तीन। X की घात दो दोनों तरफ कैंसिल हो जाएगा, ये हमारे पास बचेगा माइनस एक्स माइनस दो बराबर है दो एक्स माइनस तीन। दो एक्स को इधर ले आते हैं, माइनस एक्स माइनस दो एक्स माइनस दो प्लस तीन बराबर शून्य। तो ये हुआ माइनस तीन एक्स प्लस एक बराबर शून्य। तो नहीं, ये एक द्विघात समीकरण नहीं है। क्यों? यहाँ पे x की घात दो नहीं है। आगे देखते हैं, दो एक्स माइनस एक गुना x minus तीन बराबर x plus पाँच गुना x minus एक। यहाँ देखिए, अगर हम दो एक्स को x से गुना करेंगे हमें मिलेगा दो एक्स की घात दो माइनस छः x minus x minus minus plus तीन बराबर है x की घात दो माइनस एक्स प्लस पाँच एक्स माइनस पाँच। दो एक्स की घात दो माइनस एक्स की घात दो, ये हो गया माइनस सात एक्स प्लस तीन बराबर पाँच एक्स माइनस एक्स हो गया चार एक्स माइनस पाँच। और सरल कर लेते हैं, x की घात दो माइनस सात एक्स माइनस चार एक्स, ये हो जाएगा माइनस ग्यारह एक्स और प्लस आठ, पाँच इधर आएगा प्लस हो जाएगा तीन प्लस पाँच आठ। जी हाँ, ये द्विघात समीकरण है। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
X की घात दो प्लस तीन एक्स प्लस एक बराबर है x माइनस दो की घात दो। यहाँ पर x की घात दो प्लस तीन एक्स प्लस एक बराबर है x की घात दो प्लस चार माइनस चार एक्स। X की घात दो, x की घात दो कैंसिल हो गया, तीन एक्स प्लस चार एक्स, चार एक्स इधर आया, साइन बदल गया, प्लस एक माइनस चार बराबर शून्य, सात एक्स माइनस तीन बराबर शून्य। तो नहीं, एक ये द्विघात समीकरण नहीं है, रैखिक समीकरण है। टिप्पणी पे गौर करिए, समीकरण को यह तय करने के लिए कि वह द्विघात है अथवा नहीं, हमें उसका सरलीकरण करना आवश्यक है। आइए आगे देखते हैं। निम्न स्थितियों को द्विघात समीकरणों के रूप में निरूपित कीजिए। प्रश्न है, एक आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल 528 मीटर वर्ग है। क्षेत्र की लंबाई मीटरों में चौड़ाई के दुगने से एक अधिक है। हमें भूखंड की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी है। तो हम देखते हैं, ये आपका आयताकार भूखंड हो गया और इसमें हमने चौड़ाई ले ली x, क्षेत्र की लंबाई मीटर में चौड़ाई के दुगना, चौड़ाई के दुगने से एक अधिक है। ये हमारी लंबाई हो गई और ये चौड़ाई। तो क्षेत्रफल कैसे निकलेगा? X गुना दो एक्स प्लस एक बराबर होगा 528 मीटर वर्ग। इसको सरल कर लेते हैं। दो एक्स की घात दो प्लस एक्स माइनस पाँच सौ अट्ठाईस बराबर शून्य। ये हमने इसको निरूपित कर दिया द्विघात समीकरण के रूप में। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल 306 है। हमें पूर्णांकों को ज्ञात करना है। तो हम धनात्मक पूर्णांक ले लेते हैं x और x प्लस एक, उनकी गुणनफल तो x गुना x प्लस एक बराबर होगा 306। इसको गुना करने से हमें मिलेगा x की घात दो प्लस x माइनस तीन सौ छः बराबर शून्य। इस प्रकार हमने इसको निरूपित किया। समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं।
रोहन की माँ उससे 26 वर्ष बड़ी है। उनकी आयु वर्षों में का गुणनफल अब से तीन वर्ष पश्चात 360 हो जाएगी। हमें रोहन की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है। तो मान लेते हैं रोहन की वर्तमान आयु x वर्ष है। रोहन की माँ की आयु कितनी हो जाएगी? रोहन की माँ 26 साल बड़ी हैं, तो हम ले लेते हैं x plus छब्बीस वर्ष। ठीक है। अब प्रश्न के अनुसार उनकी आयु वर्षों में का गुणनफल अब से तीन वर्ष पश्चात, तीन वर्ष पश्चात मतलब रोहन की आयु हो जाएगी x plus तीन और रोहन की माँ की आयु भी हो जाएगी x plus छब्बीस प्लस तीन। इनका गुणनफल कितना होगा? तीन सौ साठ। तो हम इसको हल कर लेते हैं। ये हो जाएगा x plus तीन गुना x plus उनतीस बराबर तीन सौ साठ। X को x से गुना करेंगे, x की घात दो, ये हो जाएगा प्लस उनतीस एक्स प्लस तीन एक्स प्लस उनतीस को तीन से गुना करेंगे, सतासी बराबर तीन सौ साठ। इसको और हल कर लेते हैं, क्या मिलेगा? X की घात दो प्लस बत्तीस एक्स माइनस तीन सौ साठ में से सतासी को घटा लेते हैं, कितना आएगा? जी हाँ, माइनस दो सौ तिहत्तर। ये हमारा, ये हमारी आ, हमने इसको निरूपित कर दिया द्विघाती समीकरण के रूप में। X की घात दो प्लस बत्तीस एक्स माइनस दो सौ तिहत्तर बराबर शून्य। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न दो, एक रेलगाड़ी 480 किलोमीटर की दूरी समान चाल से तय करती है। यदि इसकी चाल 8 किलोमीटर प्रति घंटा कम होती तो वह उसी दूरी को तय करने में तीन घंटे अधिक लेती। हमें रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करनी है। तो हम मान लेते हैं रेलगाड़ी की चाल कितनी है? X किलोमीटर प्रति घंटा। अब हमें कहा गया है दूरी कितनी है? 480 बटा चाल कितनी है? X। अगर उसकी चाल कम होती तो समय ज़्यादा लेती, तो हम इसमें लिखेंगे ये दूरी और चाल है x माइनस आठ। कितना समय कम ले रही है? तीन घंटे कम ले रही है, तो ये हो जाएगा हमारा तीन। समझ में आया? दूरी बटा चाल, इससे हमें समय मिला। जब समय ज़्यादा, यहाँ जब इसकी चाल कम है तो समय ज़्यादा लगेगा। ज़्यादा समय में से कम समय माइनस करेंगे और हमें तीन घंटे का अंतर मिल जाएगा। इसको हल करते हैं। 480 गुना x माइनस 480 गुना आठ माइनस एक्स, एक्स गुना x माइनस आठ बराबर होगा तीन। इसको हल करते हैं। 480 x माइनस चार सौ अस्सी x plus minus minus plus हो जाएगा। यहाँ देख लेते हैं, 480 को आठ से गुना करेंगे, ये हो जाएगा तीन हज़ार आठ सौ चालीस प्लस तीन हज़ार आठ सौ चालीस बराबर है तीन गुना x को x से गुना किया, x की घात दो माइनस आठ एक्स। ये दोनों कैंसिल हो गए, तो हमारे पास क्या बचा? तीन एक्स की घात दो माइनस आठ तीय चौबीस एक्स माइनस तीन हज़ार आठ सौ चालीस। तो ये हमारी द्विघात समीकरण हो गई। समझ में आई बच्चों? चलिए, गुणनखंडों द्वारा द्विघात समीकरण का हल बहुत ही आसान है, ध्यान से सीखना तो जल्दी से समझ में आ जाएगा। व्यापक रूप में एक वास्तविक संख्या अल्फा द्विघात समीकरण ए एक्स की घात दो plus b x plus c बराबर है शून्य और ए शून्य के बराबर नहीं है का एक मूल कहलाती है। यदि ए अल्फा की घात दो plus b alpha plus c शून्य के बराबर हो। हम यह भी कहते हैं कि x बराबर अल्फा द्विघात समीकरण का एक हल है अथवा अल्फा द्विघात समीकरण को संतुष्ट करता है। ध्यान दीजिए कि द्विघात बहुपद ए एक्स की घात दो plus b x plus c के शून्यक और द्विघात समीकरण ए एक्स की घात दो plus b x plus c बराबर शून्य के मूल एक ही हैं। समझ में आया? चलिए अब देखते हैं। आपने कक्षा नौ में सीखा है कि कैसे मध्य पद को विभक्त करके एक द्विघात बहुपद के गुणनखंड किए जा सकते हैं। हम इस ज्ञान का प्रयोग द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करने में करेंगे। आइए देखें कैसे। उदाहरण ले लेते हैं। गुणनखंड द्वारा समीकरण दो एक्स की घात दो माइनस पाँच एक्स प्लस तीन बराबर है शून्य के मूल ज्ञात कीजिए। सर्वप्रथम हम मध्य पद, यहाँ पे मध्य पद क्या है, माइनस पाँच एक्स को माइनस दो एक्स माइनस तीन एक्स के रूप में विभक्त करते हैं, क्योंकि माइनस दो एक्स गुना माइनस तीन एक्स बराबर होता है छः एक्स की घात दो के बराबर। देखिए तीन गुना दो एक्स की घात दो, यहाँ पे हमें मिल रहा है छः एक्स की घात दो, इसलिए हमारे ये पद ठीक हैं, माइनस दो एक्स माइनस तीन एक्स। देखिए दो एक्स की घात दो माइनस पाँच एक्स प्लस तीन को हम लिख पाएंगे दो एक्स की घात दो माइनस दो एक्स माइनस तीन एक्स प्लस तीन। इनमें ध्यान से देखो क्या कॉमन है, दो एक्स, तो क्या बचा एक्स माइनस एक। इन दोनों में माइनस तीन कॉमन है तो हमारे पास कॉमन आया एक्स माइनस एक। इस प्रकार हमारे पास दो गुणनखंड आ गए, एक्स माइनस एक और दो एक्स माइनस तीन। ठीक है, आगे चलें। इसलिए दो एक्स की घात दो माइनस पाँच एक्स प्लस तीन बराबर शून्य को हम दो एक्स माइनस तीन गुना एक्स माइनस एक बराबर शून्य के रूप में पुनः लिखा जा सकता है। अतः x के वे मान जिनके लिए दो एक्स की घात दो माइनस पाँच एक्स प्लस तीन शून्य के बराबर है, वही हैं जो दो एक्स माइनस तीन गुना एक्स माइनस एक बराबर शून्य से प्राप्त हैं, अर्थात दो एक्स माइनस तीन बराबर शून्य या एक्स माइनस एक बराबर शून्य से प्राप्त होंगे। अब दो एक्स माइनस तीन बराबर शून्य को आ, से हमें मिलेगा x बराबर तीन बटा दो और x minus एक बराबर शून्य x बराबर एक देता है। अतः x बराबर तीन बटा दो और x बराबर एक दिए हुए समीकरण के हल हैं। दूसरे शब्दों में एक और तीन बटा दो समीकरण दो एक्स की घात दो माइनस पाँच एक्स प्लस तीन के मूल हैं। समझ में आया? चलिए आपकी प्रश्नावली चार दशमलव दो हल करते हैं। गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात कीजिए। हमारे पास प्रश्न है x की घात दो माइनस तीन एक्स माइनस दस बराबर शून्य। इसके हमें आ, दो पंजे दस होता है तो हम यहाँ पे ले लेते हैं। मध्य पद हमारे पास माइनस तीन एक्स है, इसको हम लिख लेते हैं माइनस पाँच एक्स प्लस दो एक्स। देखिए क्या हमने सही लिया? क्यों? क्योंकि माइनस पाँच को दो से गुना करेंगे तो माइनस दस आना चाहिए जो हमारे पास है, और माइनस पाँच प्लस दो करने से माइनस तीन आना चाहिए। ठीक है, अब देखिए इन दोनों में क्या कॉमन है, x माइनस पाँच बचा प्लस यहाँ पे क्या कॉमन है बच्चों, दो, तो यहाँ भी x माइनस पाँच बचा। इस प्रकार हमारे पास x माइनस पाँच गुना x प्लस दो शून्य के बराबर हुआ। इसका अर्थ है या तो x माइनस पाँच शून्य के बराबर है या x प्लस दो शून्य के बराबर है, या x बराबर पाँच x बराबर माइनस दो। तो हमारे पास दो मूल प्राप्त हुए, पाँच और माइनस दो। ठीक है, समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं। दो एक्स की घात दो प्लस एक्स माइनस छः बराबर है शून्य। इसमें हम देखते हैं हमें प्लस एक्स चाहिए और छः दूनी बारह, बारह के हम चार और तीन ले लेते हैं और दो एक्स की घात दो प्लस चार एक्स माइनस तीन एक्स शायद सही रहेंगे, क्योंकि चार को तीन माइनस तीन से गुना करेंगे माइनस बारह और चार माइनस तीन हमें देता है एक। तो इन दोनों में क्या कॉमन है बच्चों, दो एक्स। तो यहाँ बचा x प्लस दो और यहाँ माइनस तीन कॉमन है और हमारे पास आएगा x प्लस दो बराबर शून्य। इस प्रकार हमारे पास x प्लस दो गुना दो एक्स माइनस तीन बराबर शून्य आ गया। ठीक है, इसका मतलब या तो x प्लस दो बराबर शून्य या दो एक्स माइनस तीन बराबर शून्य या x बराबर माइनस दो या दो एक्स बराबर तीन या x बराबर तीन बटा दो। तो इस प्रकार हमारे पास दो मूल आ गए, x बराबर माइनस दो या x बराबर तीन बटा दो। ठीक है बच्चों, चलिए अगला प्रश्न करते हैं। वर्गमूल दो x की घात दो प्लस सात एक्स प्लस पाँच वर्गमूल दो बराबर शून्य। बहुत ही प्यारा प्रश्न है। यहाँ देखिए पाँच वर्गमूल दो गुना वर्गमूल दो हमारे पास आना चाहिए पाँच इंटू दो दस।
तो 10 को हम किस प्रकार लें जो हमारे पास सात आ जाए, दो और पाँच, ठीक है। तो वर्गमूल दो एक्स की घात दो प्लस दो एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस पाँच वर्गमूल दो बराबर शून्य। इनमें देखिए हम क्या कॉमन ले लें, वर्गमूल दो एक्स, तो एक्स प्लस वर्गमूल दो, इसको हम कैसे लिख रहे हैं, वर्गमूल दो गुना वर्गमूल दो। इस प्रकार हमने x प्लस वर्गमूल दो प्लस यहाँ पे पाँच कॉमन है और हमारे पास बचा x प्लस वर्गमूल दो। अब आप देख रहे हैं कि हमारे पास x प्लस वर्गमूल दो और वर्गमूल दो x प्लस पाँच दो गुणनखंड आ गए। इस प्रकार या तो x प्लस वर्गमूल दो शून्य के बराबर होगा या वर्गमूल दो प्लस पाँच शून्य के बराबर होगा। इसका मतलब x बराबर है माइनस वर्गमूल दो या वर्गमूल दो एक्स बराबर है माइनस पाँच, एक्स बराबर माइनस पाँच बटा वर्गमूल दो। इस तरीके से हमने दो मूल निकाल लिए। समझ में आए बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न तीन है, ऐसी दो संख्याएँ ज्ञात कीजिए जिनका योग 27 हो और गुणनफल एक सौ बयासी हो। इसमें हम संख्याएँ ले लेते हैं। मान लीजिए एक संख्या x और दूसरी क्या हो जाएगी, 27 माइनस एक्स। क्यों? क्योंकि दोनों का योग कितना है, 27। इसलिए एक हम x संख्या और दूसरी 27 माइनस एक्स ले लेते हैं, ठीक है। इनका गुणनफल कितना है, एक सौ बयासी। तो प्रश्न के अनुसार x गुना सत्ताईस माइनस एक्स कितना होना चाहिए, एक सौ बयासी। इसको हल करते हैं। सत्ताईस एक्स माइनस एक्स की घात दो माइनस एक सौ बयासी बराबर है शून्य। इसको हम मानक रूप में लिखते हैं, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस सत्ताईस एक्स माइनस एक सौ बयासी बराबर है शून्य। इसको और सरल करने के लिए बच्चों हम माइनस एक से पूरी समीकरण को गुणा कर लेते हैं और हमें आसानी से फिर हम इसका हल कर पाएंगे। प्लस एक सौ बयासी बराबर है शून्य। अब इसका मध्य पद है माइनस सत्ताईस, इसको हमें तोड़ कर लिखना है, तो ये होगा माइनस सत्ताईस एक्स प्लस एक सौ बयासी। एक सौ बयासी के हम इसमें सात एकम सात, सात ये इक्कीस, तो तेरह और चौदह ले लेते हैं। X की घात दो माइनस चौदह एक्स माइनस तेरह एक्स प्लस एक सौ बयासी बराबर है शून्य। इन दोनों में क्या कॉमन है? X। तो x माइनस चौदह माइनस तेरह लेंगे, x माइनस चौदह बराबर शून्य। इस प्रकार हमारे पास x माइनस तेरह, x माइनस चौदह दो गुणनखंड आ गए। इसका मतलब या तो x माइनस तीन तेरह बराबर है शून्य के या x माइनस चौदह बराबर है शून्य के। X बराबर तेरह और x बराबर चौदह। अब आप देखिए हमें दो संख्याएं चाहिए थी, हमारे पास संख्याएं आ गई तेरह और चौदह। आप गुना करके देखिए क्या एक सौ बयासी आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। और तेरह प्लस चौदह का योग सत्ताईस आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। इसका मतलब हमारी दो संख्याएं बिल्कुल ठीक हैं, तेरह और चौदह। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई इसके आधार से सात सेंटीमीटर कम है। यदि कर्ण तेरह सेंटीमीटर का है तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए। पहले हम समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। इसमें आधार हमने x सेंटीमीटर ले लिया, तो हमारे पास ऊंचाई हो गई x माइनस सात और कर्ण है तेरह सेंटीमीटर। अब हम इसको a मान लेते हैं, b और c। इसको हल करेंगे पाइथागोरस प्रमेय की सहायता से। ये हो जाएगा ए बी का वर्गमूल दो का घात दो प्लस बी सी की घात दो, ये हो गया तेरह की घात दो बराबर x माइनस सात की घात दो प्लस x की घात दो। इसको सरल कर लेते हैं, ये हो जाएगा हमें x की घात दो प्लस उनचास माइनस चौदह एक्स प्लस एक्स की घात दो। ये हमारे पास आ गया दो एक्स की घात दो माइनस चौदह एक्स प्लस उनचास माइनस एक सौ उनहत्तर बराबर है शून्य। ये हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर स्क्वायर माइनस चौदह एक्स माइनस एक सौ बीस बराबर है शून्य। बच्चों देखो, इसको हम दो से भाग कर लेते हैं और सरल हो जाएगी हमारी समीकरण। ये हो जाएगी x की घात दो माइनस सात एक्स माइनस साठ बराबर है शून्य। अब हमें साठ को विभक्त करना है, ये आएगा जी हाँ, हमने ले लिया बारह और पाँच, ठीक है। X की घात दो माइनस बारह एक्स प्लस पाँच एक्स माइनस साठ बराबर है शून्य। इनमें देखिए x कॉमन है, x माइनस बारह और इसमें पाँच कॉमन है, x माइनस बारह बराबर है शून्य। इसका मतलब या तो x माइनस बारह और x प्लस पाँच बराबर है शून्य। इसका मतलब हुआ या तो x बराबर है बारह या x बराबर है माइनस पाँच, क्योंकि एक विमा है, ये x माइनस पाँच लंबाई नहीं हो सकती, इसलिए हम लेंगे x बराबर बारह। तो हमारा आधार हो गया बारह और x माइनस सात हो गया पाँच, तो बारह और पाँच हमारी लंबाई आ गई, ठीक है। तो ये दोनों भुजाएं हमें मिल गई बारह सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर। समझ में आया बच्चों? चलिए अब आप गृह कार्य के लिए प्रश्न ले लीजिए। पहला प्रश्न है, जांच कीजिए कि निम्न द्विघात समीकरण है या नहीं। पहला, x गुना दो एक्स प्लस तीन बराबर है x की घात दो प्लस एक। दूसरा है x प्लस दो की घात तीन बराबर है x की घात तीन माइनस चार। दूसरा प्रश्न है, द्विघात समीकरण छः एक्स की घात दो माइनस एक्स माइनस दो बराबर शून्य के मूल ज्ञात कीजिए। आइए अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न, दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। निम्नलिखित में से किस समीकरण का एक मूल दो है? पहला विकल्प है x की घात दो माइनस चार एक्स प्लस पाँच बराबर शून्य। दूसरा विकल्प है x की घात दो प्लस तीन एक्स माइनस बारह बराबर शून्य। तीसरा विकल्प है दो एक्स की घात दो माइनस सात एक्स प्लस छः बराबर शून्य। चौथा विकल्प है तीन एक्स की घात दो माइनस छः एक्स माइनस दो बराबर शून्य। अगला है, यदि समीकरण x की घात दो प्लस के एक्स माइनस पाँच बटा चार बराबर शून्य का एक मूल एक बटा दो है तो k का मान क्या होगा? पहला विकल्प है दो, दूसरा माइनस दो, तीसरा एक बटा चार, चौथा एक बटा दो। आइए अब देखते हैं हमने क्या-क्या सीखा। आपने इस पाठ में निम्न तथ्यों का अध्ययन किया है। पहला, चर x में एक द्विघात समीकरण a x की घात दो plus b x plus c बराबर शून्य के प्रकार का होता है, जहां a b c वास्तविक संख्याएं हैं और a शून्य के बराबर नहीं है।
एक वास्तविक संख्या अल्फा द्विघात समीकरण a x की घात दो plus b x plus c बराबर शून्य का एक मूल कहलाती है यदि ए एक्स की घात दो plus b alpha plus c बराबर शून्य हो, द्विघात बहुपद ए एक्स की घात दो plus b x plus c के शून्यक और द्विघात समीकरण के मूल एक ही होते हैं। यदि हम ए एक्स की घात दो plus b x plus c, जहाँ ए शून्य के बराबर नहीं है, के दो रैखिक गुणकों में गुणनखंड कर सकें तो द्विघात समीकरण ए एक्स की घात दो plus b x plus c बराबर शून्य के मूल प्रत्येक गुणक को शून्य के बराबर करके प्राप्त कर सकते हैं। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास करिए, बहुत ही सरल हो जाएगा। धन्यवाद।